सारवजिनिक जीवन में पहली बार MLA बना तब 1995 में अब्दूल कलाम जी देश के जाने माने वेग्यानिक बन चुके थी और 1997 में उनको भारत रत्न भी मिल गया बारत रत्न प्राप्त करने वाला रामेश्वरम का ए महान बेटा इतना साधा इतना सरल था कि अमारे गुजराती अखबार में एक घटना चपी थी कि भारत रत्न लेने के लिए जब अब्दूल कलाम जी राष्ट्रपती भवन पहुँचे तब वो बड़े नर्वस थे क्योंकि उनको सूट पहने की आदत नही थी और टाइमे वो कमपट फिल नही करते थे नमोड़े रामनादपुरतीन मिख मधिपकुरिये इंद नवर बारत रत्ना विरुदई पेरुवदर काख अंग वंधपन अड़ंद वर सुवयान सेथि गुजरा थे पत्रिके एड़ल मंदर अंद दे और एक ही साल में रॉकेट और अंतरीक्ष के एक्षेत्र में भारत को कई सिद्धी दिन लाने वाले वैज्यानिक अब्दुल कलाम ने 1998 में देश के सामने देश के भविश्य के लिए अपना विजन रखने का काम किया अदे पोलं अड़त उर आयरती तुलायरती तुन्नूट्स यट्टा मांडिले इंदिया विन उर खनवु पादिये वलर्ची पादिये यला मुन्नेरत पोरत काख अवर मिख पिरियामान उर तुन्न अड़ित वैतार इंडिया 2020 विजन पोर्द न्यू मिलेनियम ये पूस्तक में अब्दुल कलाम जी ने भारत के भविश्य को भारत के विकास की रोड मेप को रेखांकित करने का काम किया मैंने उसका अनुवाद बहुत अच्छे से पड़ा है प्रमुक रूप से उन्होंने तीन बाते विशेशकर भारत के युवाओ के लिए देश के सामने रखी थी एक भारत ने राष्ट्र के रूप में अपने पोटेंशल को पहचान कर उसको उजागर करकर भारत का विकास करना होगा दो हमें टेक्नोलोजी आधारित अर्थ विवस्ता को विक्सीत करना होगा और तीन बैलेंस ग्रोथ मोडेल अपना कर घाव और सहर अग्रिकल्चर और इंडस्ट्री दोनों के बीच में बैलेंस डेवलपमेंट को अपना होगा